हेलो स्टूडेंट, सो function की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं, स्टार्ट करते हैं function का फर्स्ट फॉर्मेट, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था function को डिफाइन करने के फोर फॉर्मेट है, उसमें से हम आज स्टार्ट करेंगे without parameter and no return value. ये है function का फर्स्ट फॉर्मेट। अब इसको डिफाइन करने का क्या तरीका होगा, सबसे पहले यहाँ नोट करते हैं कि without parameter and no return value, इसका मैंने याद रखने वाला वे क्या बताया था, वो था टेक नथिंग। मैंने क्या बताया था आपको, take nothing and and give nothing, take nothing and give nothing. मतलब न तो इसके पास कोई चीज़ होगी लेने के लिए और न ये हमें कोई चीज़ वैल्यू वापस देगा। Take nothing and give nothing. तो इसको याद रखने के लिए ये सेंटेंस है, और एक्चुअली इसको programming के पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो ये इसका फॉर्मेट है। क्लियर है बात? अब इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो है विदाउट parameter और एक है return value. No return value, अगर कोई function, याद रखना ये बहुत हमेशा के लिए function के साथ, अगर कोई function नो रिटर्न है, नो रिटर्न है, तो जब उसका सिंटैक्स होगा, डिफाइन करेंगे, मैं सिंटैक्स बता रहा पहले आपको। नो रिटर्न वाला function हमेशा डिफाइन होगा वॉइड से, उसकी स्टार्टिंग में होगा वॉइड, नो रिटर्न वाले केस में है। अगर function विद रिटर्न है तो वो function कभी वॉइड से नहीं बनेगा। आपको पहला पॉइंट याद रखना है ये, नो रिटर्न function डिफाइन किया जाएगा वॉइड से, स्टार्टिंग वॉइड आएगा, फिर उसके बाद function का नाम आएगा। बट अगर function विद रिटर्न है तो वॉइड नहीं आएगा, यहाँ पर कुछ और आएगा। सिर्फ आपको फिलहाल इतने बात याद रखनी है। वॉइड आएगा, उसके बाद function का नाम आएगा, function नेम, function नेम, और इसका जो पैरेंथेसिस है ये ब्लैंक रहेगा क्योंकि ये पे क्या है, विदाउट parameter, मतलब टेक नथिंग, कुछ नहीं लेगा। देन हम इसकी ब्रेसेस ओपन करेंगे, function का ब्लॉक बनाएंगे और यहाँ पे हम वो स्टेटमेंट डिफाइन करेंगे जो function में तुम लिखना चाहते हो। function का ब्लॉक, function की बॉडी बोलते हैं इसको, या बोलते हैं function ब्लॉक, इसे बोलते हैं ब्लॉक, function ब्लॉक या function की बॉडी। ये फॉर्मेट होता है। इस फॉर्मेट से बनाने का function का सिंटैक्स ये है, पहले वर्ड आएगा, function का नाम, function की डेफिनेशन यहाँ पर हो जाएगी। आफ्टर that जब ये आप कर लोगे, फिर function को इस फॉर्मेट से यूज़ कैसे करेंगे, उसे बोलेंगे हाउ टू यूज़, उसे बोलते हैं हाउ टू यूज़, या कहते हैं हाउ टू कॉल, या एक नाम हो रहा है हाउ टू इन्वोक। ये इसके यूज़ करने का तरीका है।
यूज़ करने का तरीका जो होता है, जब function को डिफाइन करने के बाद यूज़ करते हैं तो हम इस फॉर्मेट पर ध्यान देते हैं। वॉइड है यहाँ पे या कुछ और लिखा हुआ है, उसको करना वॉइड। यूज़ सिर्फ नाम से होता है, function का नाम क्या है यहाँ पे, function का नाम। अगर उस function में parameter है तो यहाँ पे भी यूज़ करेंगे, नहीं है तो यहाँ पे भी नहीं यूज़ करेंगे और सेमी कोलन लगेगा। इस फॉर्मेट से function डिफाइन ऐसा होगा और उसको यूज़ ऐसे करेंगे। ये है फर्स्ट फॉर्मेट। अब ये सिंटैक्स को हम अप्लाई करते हैं एक बहुत स्मॉल प्रोग्राम के ऊपर, बहुत छोटे एग्जांपल के ऊपर, कि ये फॉर्मेट हमें अगर यूज़ करना पड़ जाए प्रोग्राम में तो कैसे करेंगे। अब देखते हैं इसका एग्जाम्पल। सो ये है एग्जाम्पल क्वेश्चन यहाँ कि write a program to input a number, calculate and print its square. ये अगर क्वेश्चन किसी स्टूडेंट को दिया जाए तो उसके लिए बहुत ईजी है कि सिंपल एक नंबर इनपुट करना है और उसका हमने स्क्वायर निकाल के उसको प्रिंट करना है। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत आसान है। इसको मोस्टली सभी स्टूडेंट कर देंगे जिसने सी थोड़ी बहुत पढ़ रखी है। ये बात समझ आ गई। लेकिन दिक्कत कहाँ पर आती है, जब इस क्वेश्चन में लिखते हैं यूजिंग function, जहाँ पे ये वर्ड लिखा आ गया और स्टूडेंट की प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई कि function से कैसे करेंगे। यहाँ से इस ये वर्ड प्रॉब्लम करता है कि function से कैसे, सिंपल तो हम कर देंगे बट function से कैसे करेंगे, ये प्रॉब्लम करता है। तो इसी प्रॉब्लम को दूर करना है कि function, अगर आपको सिंपल प्रोग्राम आता है तो function से भी आप कर दोगे, लेकिन आपको करना कैसे है, आपके पास इसका आइडिया नहीं है। ये आइडिया बताना है मुझे। अगर आप इसको सिंपल करोगे तो कैसे करोगे, सबसे पहले तो आप हेडर फाइल को इंक्लूड कर लोगे, उसके बाद आप क्या करोगे, मेन function यूज़ करोगे। मेन मैं लिखता हूँ मेन, मेन यूज़ करो। उसके लिए आप एक वेरिएबल डिफाइन करोगे इंटीजर के अंदर, सपोज मैंने एन ले लिया और एक स्क्वायर निकालने के लिए एक्स डिफाइन कर लिया। नंबर को हम इनपुट करा लेंगे प्रिंट एफ function के अंदर। प्रिंट एफ function के अंदर एक मैसेज देंगे एंटर ए नंबर। इस मैसेज को बाद हम उस नंबर को गेट करेंगे स्कैन एफ function के through, percentage D address of N. मैंने उसको नंबर को एन में गेट कर लिया, सिंपल है। फिर x equal to n into n, आपने इसका मल्टीप्लाई कैलकुलेट कर लिया और उसके बाद x की वैल्यू को हमने प्रिंट करा दिया मैसेज के साथ, द स्क्वायर, ये मैसेज आ जाएगा द स्क्वायर, और x की वैल्यू को इजीली प्रिंट कर दिया। दैट्स इट. ये हमने प्रोग्राम कर लिया मेन के अंदर कि सर कोई दिक्कत नहीं, स्क्वायर निकालना तो मैं इजीली ऐसे कर सकता हूँ, बट function से करना नहीं आ रहा है। प्रॉब्लम यह कि function से करना नहीं कैसे करते हैं। अगर आप सिंपल कर सकते हो तो function से भी आप कर सकते हो। कैसे, आपने क्या करना है, जो आपने नाम इसका मेन रखा है इसको आप रिप्लेस कर दो स्क्वायर, स्क्वायर नाम से, स्क्वायर।
और जैसे मैंने आपको फर्स्ट फॉर्मेट का सिंटैक्स लिखाया था अभी कि जब जो function नो रिटर्न होता है उसकी स्टार्टिंग किससे होगी, उसकी स्टार्टिंग होगी वॉइड से। ये मैंने आपको बताया था, याद रखना है कि जो function विदाउट रिटर्न होगा, मतलब गिव नथिंग होगा, वो किससे डिफाइन होगा, वॉइड से, वॉइड स्क्वायर। और इसमें आपने कुछ नहीं चेंज करना, जो आपने मेन में कर देते काम वही आपने स्क्वायर के अंदर कर दिया, बस सिंपल है। इस ऐसे बनता है function. तो जो स्टूडेंट इस चीज़ से घबराते हैं कि यूजिंग function कैसे करेंगे, तो आप ऐसे कर लोगे, सिंपल है। बट इस प्रोग्राम में एक प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम क्या होगी, जब आप इस प्रोग्राम को रन करोगे तो प्रोग्राम रन नहीं होएगा। यहाँ प्रॉब्लम आएगी। रन क्यों नहीं होगा, क्योंकि जब प्रोग्राम को रन करते हैं तो उसका ऑपरेटिंग सिस्टम कॉल करता है मेन। क्या प्रोग्राम में मेन है? प्रोग्राम तो स्क्वायर है, तो जब कोई मेन नहीं है तो प्रोग्राम चलेगा ही नहीं, तो प्रोग्राम नहीं चलेगा तो इसका बनाने का फ़ायदा क्या है, तो यहाँ प्रॉब्लम आएगी। तो क्या करेंगे हम, इसको चलवाने के लिए, इसको चलाने के लिए अपने प्रोग्राम में मेन डिफाइन कर देंगे, सिंपल है। और मेन को बोलेंगे मेन भैया जरा इस प्रोग्राम को, इस स्क्वायर function को जरा एग्जीक्यूट कर दो, जो मैंने बनाया इसे एग्जीक्यूट कर दो। तो ये नाम मेन function के अंदर कॉल कर लेंगे, यूज़ कर लेंगे, ये कॉल हो जाएगा, रन हो जाएगा। तो किसी भी function को अगर एग्जीक्यूट करवाना है तो आप मेन यूज़ करोगे। तो इसी के जस्ट नीचे हमने मेन डिफाइन करना है, इंट मेन, जो मेन का फॉर्मेट है। तो मेन अपना अपने तरीके से डिफाइन होगा, इंट मेन। मेन के अंदर मैंने ज़रा यहाँ पर एक, एक मैसेज दे दिया, सिंपल नॉर्मल समझाने के पर्पज से। प्रिंट एफ में मैंने यहाँ पर लिख दिया, प्रिंट एफ में हेलो, हेलो मेन, यहाँ पर लिख दिया हेलो मेन, लाइन चेंज करा दी। उसके बाद, उसके बाद मैंने इस function को यूज़ करना है, ये function यहाँ से चलवाना है, तो क्या करना होगा, सिंपल यहाँ पर हम लिख देंगे स्क्वायर, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्क्वायर, और उसके बाद रिटर्न ज़ीरो जो हम अब तक करते आए हैं, ये मेरा मेन function हो गया। ये है मेन function. तो प्रोग्राम में टोटल नंबर function कितने हो गए, टू function हो गए, एक किस नाम से स्क्वायर, एक किस नाम से मेन। लेकिन जब प्रोग्राम को रन करेंगे तो ऑपरेटिंग सिस्टम किसे कॉल करेगा, मेन को। तो प्रोग्राम स्टार्ट कहाँ से होगा, यहाँ से स्टार्ट होगा, यहाँ से स्टार्ट होगा। तो जब यहाँ से स्टार्ट होगा तो सबसे पहले क्या प्रिंट होगा, आउटपुट पे रन होएगा, आउटपुट पे प्रिंट हो जाएगा हेलो मेन, लिखा है यहाँ पे हेलो मेन, ये लिखा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट पाए, स्क्वायर को हमने यहाँ पे यूज़ किया, ये देखो यहाँ पे यूज़ किया, मैंने यहाँ पर सिंटैक्स में लिखा था, जब डिफाइन करते हैं तो वॉइड आएगा, नाम आएगा, और जब यूज़ करते हैं तो हम इस फॉर्मेट से दिखते हैं। function नाम क्या है, स्क्वायर, तो स्क्वायर से यूज़ करेंगे। जैसे ही स्क्वायर यूज़ होगा अब प्रोग्राम का कंट्रोल स्क्वायर के पास आ जाएगा। अब प्रोग्राम यहाँ से एग्जीक्यूट होना शुरू होगा। अब मेन से आया यहाँ पर, जब यहाँ से स्टार्ट होगा, आप जानते हैं ये कोड जो आपने लिखा था वो आप समझते ही हो, पहले लिखा जाएगा एंटर ए नंबर, एंटर ए नंबर मैसेज आएगा। अब आपने कोई नंबर देना, सपोज मैंने फाइव दे दिया, वो इसका हमने गेट कर लिया, एन के अंदर स्क्वायर निकाल दिया और स्क्रीन पे स्क्वायर को प्रिंट करा दिया, द स्क्वायर, द स्क्वायर, और उसके बाद वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव। ये हुआ। अब जैसे ये प्रोग्राम कंप्लीट हुआ, अब प्रोग्राम का कंट्रोल कहाँ जाएगा ये आपको कंफर्म करना हो तो हम क्या करेंगे, इस चीज़ को भी कंफर्म कर लेते हैं। यहाँ पे एक लाइन भी ऐड कर लेते हैं एक्स्ट्रा। प्रिंट एफ के अंदर मैंने लिख दिया वेलकम, प्रिंट एफ function में लिख दिया वेलकम, उसके बाद रिटर्न स्टेटमेंट लिखा। अब जैसे ही प्रोग्राम कंप्लीट हुआ, ये स्क्वायर से यहाँ से पहुँच गया था, इसने काम कर दिया, वापस प्रोग्राम कंट्रोल मेन के अंदर ही आता है इसी स्टेटमेंट पे, फिर प्रोग्राम यहाँ से चलेगा और लिखा जाएगा वेलकम, वेलकम. अब बाद में क्या है, रिटर्न, ये अपना प्रोग्राम को बाहर निकाल दिया। ये है इसका डिफाइन करने का तरीका। अब इसमें ना एक चीज़ समझ आई हमारी कि जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है, आपने कितने भी function डिफाइन कर रखे हो, एग्जीक्यूट मेन से ही होगा, और जब वो function मेन में यूज़ करेंगे तो उसके पास पहुंचेगा उस टाइम पे। अब कंप्लीट होगा उसका टास्क, टास्क उस function कंप्लीट होने के बाद प्रोग्राम कंट्रोल वापस मेन में ही आता है, और मेन के उस function के बाद जो कॉलिंग थी, जो स्टेटमेंट होंगे वो एग्जीक्यूट होंगे। मतलब मेन से ही प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन स्टार्टिंग होती है और मेन function से ही एंडिंग होती है। ये तरीका होता है function को बना के यूज़ करने का। इसमें यहाँ पे मैंने जो function बनाया है उसको बोलते हैं प्रोग्रामिंग में डेफिनेशन। ये मैंने यहाँ function को डिफाइन किया, ये होगी function की डेफिनेशन। और जहाँ यूज़ करते हैं उसे बोलते हैं, उसे बोलते हैं कॉलिंग। यहाँ पे मैंने कॉल किया है, कॉलिंग बोल दो या उसको बोलते हैं इनवोकिंग, उसको इनवोकिंग भी कह सकते हैं। ये बात समझ आ गई। इसमें एक छोटा सा पॉइंट होता है कि अगर आपने ये function बनाया मेन से पहले, ये जो स्क्वायर function है वो मेन function से पहले है, मेन इसके बाद में है, तो ये प्रोग्राम इजीली एग्जीक्यूट होता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या हम इस function को मेन के बाद भी डिफाइन कर सकते हैं? ये भी तो हो सकता है। क्या ये function मेन function के बाद भी डिफाइन कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है, एक स्मॉल चेंज के साथ। डेफिनेशन में जो कोड लिखा इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम लिखा जाएगा, जो चेंज आएगा वो मेन के साथ होगा। इसका सेकंड वे देखते हैं। मैंने यहाँ पे हेडर फाइल के बाद पहले मेन को डिफाइन कर दिया, इंट मेन, इंट मेन, और यहाँ पे जो मैंने कोड ये लिखा था ये एग्जिट यहाँ लिखना है। यहाँ मैंने लिखा ना प्रिंटफ, इसमें लिखा था हेलो मेन, और उसके बाद लाइन चेंज। देन मैंने यहाँ पे function को, देन मैंने यहाँ function को यूज़ किया था, तो यहाँ लिखा था स्क्वायर, function को यूज़ किया था स्क्वायर। उसके बाद एक लाइन मैसेज में दिखी थी, वो थी वेलकम, ये इस तरह से। फिर मैंने इसको रिटर्न में प्रोग्राम को कंप्लीट कर दिया था, ये मेरा मेन कंप्लीट हो गया था। अब मैंने ये इस function को डिफाइन करना है एग्जैक्ट, बिल्कुल सेम एग्जैक्ट यहाँ पे, उसका नाम है वॉइड स्क्वायर, वॉइड स्क्वायर, और इसको मैंने एक नंबर इनपुट कर लेना है, एन और एक्स वेरिएबल लेंगे, यहाँ मैं इसे डिफाइन कर देंगे प्रिंटफ में enter any number, enter any number. उसको स्कैन कर लेते हैं स्कैनएफ function के थ्रू। स्कैनएफ function से उसको हम स्कैन करेंगे एन वेरिएबल के अंदर, और x equal n multiply n print कर देंगे। यहाँ पे हम प्रिंटफ में प्रिंट कर देंगे इस द स्क्वायर परसेंटेज डी और उसके बाद x की वैल्यू। ये मैंने function बना दिया स्क्वायर का मेन के नीचे। तो जब मैं इस प्रोग्राम को रन करूँ तो इसमें एक प्रॉब्लम आ सकती है। वो प्रॉब्लम क्या है कि जब आप मेन को पहले डिफाइन करोगे तो प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन है वो मेन से स्टार्ट होगा। इसका मतलब है कि इस बार मेन से पहले आपने कोई कोड नहीं लिखा तो कंपाइलर ने या ऑपरेटिंग सिस्टम में जिसने प्रोग्राम रन किया है उसने कोई कोड रीड नहीं किया, डायरेक्ट मेन रीड किया और मेन से एग्जीक्यूट होगा। जब आपने ये function यहाँ बना के उसको यूज़ यहाँ पे कर रखा है तो इसमें आ सकती है दिस function यानी square function should have prototype. यहाँ पर आ सकता है कि square function should have prototype. ये function कहाँ है, किस हेडर फाइल में है, आपने बनाया तो उसको डिक्लेयर क्यों नहीं किया? क्योंकि जैसे हम, मैं इसको एक्स को सपोज यहाँ पर डिक्लेयर नहीं करता, सिर्फ एन लेवल पे ले लिया, उसको इनपुट करो और एक्स में मैंने यूज़ किया और उसको प्रिंट कर दिया, एक्स यूज़ हुआ है लेकिन यहाँ पर डिक्लेयर नहीं हुआ, तो क्या रहेगी अनडिफाइंड सिंबल एक्स। क्या आपने एक्स यूज़ किया हुआ लेकिन डिक्लेयर नहीं कर रखा, डिफाइन नहीं कर रखा। वही मतलब फिर यहाँ मेन के साथ हो जाता है कि अगर आप मेन के बाद कोई function डिफाइन करते हो और उसको मेन में यूज़ करते हो तो फिर मेन को भी बताना पड़ता है कि ये function में नीचे बना रखा है, अगर यूज़ हो रहा है तो वहाँ उसको आपने उसको कॉल करना है। बात क्लियर आई? तो उसको सॉल्यूशन इसका ये होगा कि ये जो function की लाइन है पूरी जिसमें इसकी रिटर्न टाइप बोलते हैं इसको, ये नाम अगर parameter है वो भी पूरी एग्जैक्ट सेम लाइन यहाँ पे आपको डिफाइन करनी होती है, वॉइड स्क्वायर, वॉइड स्क्वायर, और यहाँ पर लगाना होगा सेमीकोलन इस तरह से। तो ये function मैंने मेन को बता दिया कि जब आप ये मेन स्टार्ट होगा तो मेन इसको रीड कर लेगा कि समझ जाएगा कि जहाँ भी function कॉल होगा, जहाँ भी है मुझे वहाँ पे उसको पहुँच कर यूज़ करना है, कॉल करना है। इसी लाइन को बोलते हैं, इस लाइन को बोलते हैं function डिक्लेरेशन, इसको बोलते हैं function डिक्लेरेशन या प्रोटोटाइप, इसे बोलते हैं या प्रोटोटाइप। जो आपने ये लाइन डिक्लेयर करी है, बता दिया कि function का नाम, रिटर्न टाइप, function का नाम और parameter नहीं है, ये बिल्कुल सेम लाइन, इसी को बोलते हैं function declaration and function prototype. Clear है? अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो इस लाइन को लिखने से प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। सेकंड थिंग यह है कि आप इस लाइन को यहाँ पे भी डिक्लेयर कर सकते हो। ये है इसका लोकल डिक्लेरेशन। ये काम करने से function लोकल बन जाएगा। अगर आप इसको यहाँ पर डिक्लेयर करते हो ग्लोबल बन जाएगा। और यहाँ ये बाय डिफ़ॉल्ट ग्लोबल की फॉर्मेट में है, ये लोकल function नहीं है, ये ग्लोबल है। अगर किसी function को लोकल बनाना हो तो वो function मेन के नीचे बनाओ और उस लाइन को मेन के एज ए फर्स्ट स्टेटमेंट, ध्यान रखना ये एज ए फर्स्ट स्टेटमेंट स्टेटमेंट है ना, अगर आप इसके बाद या इसके बाद डिफाइन करो तो भी एरर आएगी। किसी function को अगर मेन में डिक्लेयर करना है तो एज ए फर्स्ट स्टेटमेंट होना चाहिए। ओके, क्लियर है बात। अब हमने देखना है इसका ये वाला फॉर्मेट का प्रैक्टिकल और ये वाला फॉर्मेट का प्रैक्टिकल, दोनों प्रैक्टिकल देखने करके। आइए प्रैक्टिकल सेशन के अंदर चलिए प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम विजुअल स्टूडियो कोड आईडी को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हम, जैसे हमने लास्ट वीडियो में एक फ़ाइल लेके प्रोग्राम जिसको प्रैक्टिकल किया था, जैसे हम लास्ट वीडियो में प्रैक्टिकल किया था, वैसे ही जो मेरा ये फोल्डर है सी ट्यूटोरियल्स के नाम से मेरा फोल्डर है यहाँ पे, इसी के अंदर मुझे एक नई फाइल लेनी है। इसके यहाँ प्लस पर क्लिक करना है, उसका नाम पूछेगा, मैंने function टू इसका नाम लिखा है function टू डॉट सी। यहाँ पे कोड हमने टाइप करना है function का, इसको मैं करता हूँ कम, और अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये जो डिटेल्स है फाइल्स की लिस्ट है ये आपको हाइड हो जाएगी इस तरह से। यहाँ पे प्रोग्राम टाइप करना है। सो जैसे हमने बोर्ड पे डिस्कस किया था प्रोग्राम, वो प्रोग्राम डिफाइन करते हैं। सबसे पहले हेडर फाइल लगाते हैं, hash include S T D I O dot H. उसके बाद सेकंड हेडर फाइल लगाते हैं, hash include conio dot H. Main उसके बाद हमने एक function डिफाइन किया था, उसका नाम था वॉइड स्क्वायर। function नाम डिफाइन था वॉइड स्क्वायर, और उस function के अंदर हमने टू वेरिएबल डिफाइन किए थे, इंटीजर एन और दूसरा वेरिएबल था एक्स। यहाँ पे मैंने नंबर को इनपुट किया था एंटर एंटर दी नंबर, कुछ भी लिख सकते हैं, एंटर एनी नंबर भी लिख सकते हैं मैसेज। जो भी मैसेज यहाँ पर देंगे वो मैसेज सेंसिबल होना चाहिए। एंटर एनी नंबर, और उसको मैंने स्कैन एफ के थ्रू इनपुट करा लिया है एन वेरिएबल के अंदर, एड्रेस ऑफ एन। ये हो गया नंबर इनपुट। ये जो मैं function यहाँ पर डिफाइन कर रहा हूँ, ये function का नाम है स्क्वायर। इसको मैं बाद में जब कंप्लीट हो जाएगा, ये प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो जाएगा, मैं इसको मेन function के नीचे भी डिफाइन करके आपको प्रोग्राम को रन करके दिखाऊंगा। तो अभी पहले कंप्लीट कर लेता हूँ। फिर हमने x के अंदर n का स्क्वायर निकाला था इस तरह से, और फिर बाद में मैंने प्रिंट किया था प्रिंट एफ से, print F the square message के साथ द स्क्वायर इज़, उसके बाद परसेंटेज डी, और मैंने x की वैल्यू को प्रिंट किया था। ये मेरा function कंप्लीट हो गया। इसको जो मैंने प्रोग्राम बनाया अभी, इसको मैं एडिटिंग किया, इसको सेव कर लेते हैं। अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ यहाँ से, यहाँ पर इसे रन करने का ऑप्शन होता है, या मैं इस पर राइट क्लिक कर रन कोड पर क्लिक करता हूँ, तो मेरे प्रोग्राम में इसमें एरर आ जाएगी। एरर आएगी क्योंकि मैंने इसमें मेन function को डिफाइन नहीं किया है। सो बिना मेन के कोई भी प्रोग्राम नहीं चलेगा। इसने मेन के यहाँ पर एरर शो कर दी, यहाँ देखो मेन के एरर है। सो मैं इसको कंप्लीट करने के लिए क्या करूँगा, अपने इस function के नीचे मेन function को डिफाइन करूँगा, सिंपल इंट मेन। और मेन के अंदर मैंने क्या किया था, स्क्वायर function को कॉल किया था, स्क्वायर यहाँ पे इस तरह से। उसके बाद गेट सी एच भी लगा सकते हैं, रिक्वायरमेंट तो है नहीं लेकिन लगा सकते हैं, ताकि बाद में जो प्रोग्राम का आउटपुट आता है वो एक्स्ट्रा जो चीज़ें आती हैं वो नहीं आएगी, इसका ये फ़ायदा हो जाएगा। उसके बाद रिटर्न ज़ीरो, ये मेरा प्रोग्राम कंप्लीट। मैंने इसको कंट्रोल एस से सेव कर लिया। अब मैं इसको कंपाइल सॉरी रन करता हूँ, रन कोड पर क्लिक करके। अब मेरा प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो चुका, लिखा है एंटर एनी नंबर। मैं नंबर था सपोज फाइव और मेरा आंसर आ जाएगा द स्क्वायर इज़ ट्वेंटी फाइव. ये जो जो डिटेल आ रही है, ये वाली डिटेल, मुझे अगर ये डिटेल भी नहीं चाहिए तो मुझे ये डिटेल को क्लियर करने के लिए एक function यूज़ करना होता है मेन में, उसका नाम है सिस्टम। सिस्टम function को यूज़ करेंगे और सी एल एस इसके अंदर डिफाइन कर देंगे। इसके लिए मुझे एक अलग से हेडर फाइल इंक्लूड करनी होगी ऊपर यहाँ पे, उसका नाम है S T D L I B, S T D L I B dot H. अब मैं इसको यहाँ से भी राइट क्लिक रन कर सकते हैं, या ये जो रन का ऑप्शन होता है यहाँ पे, इस पर भी क्लिक करके आप प्रोग्राम रन कर सकते हैं। अब देखना जो ऊपर की डिटेल थी वो नहीं आई, नंबर पूछा, नंबर मैं इस बार लेता हूँ ट्वेल्व और ऐसे एंटर करता हूँ तो मेरे सामने ट्वेल्व का आंसर वन फोर फोर इसका स्क्वायर आ गया है। क्लियर है बात ये। अब मैं इसको प्रोग्राम को जो function बनाया था, एक बार मैं यहाँ से इसको करता हूँ रिमूव और इसको मेन के नीचे डिफाइन कर लेता हूँ।
तो मेरा function मेन के नीचे आ गया। अब ये लोकल function हो गया। इसको रन कर लेते हैं। रन किया और ये इसने फिर से वही मैसेज दिया, enter any number. Enter any number में मैंने यहाँ पे कोई नंबर देना है। सपोज मैं यहाँ मान लेता हूँ टेन, तो मेरा यहाँ से भी स्क्वायर आ गया है हंड्रेड। सो function आप मेन से पहले बना सकते हैं और function को आप मेन से बाद भी बना सकते हैं। तो दोनों तरीके से वी एस कोड में हम इसको बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो चुका। ओके, क्लियर है। सो आपको यही प्रैक्टिस अपने सिस्टम में खुद से करनी है ताकि आपके कोई भी डाउट हो वो क्लियर हो जाए। Okay, thank you so much.